नमस्कार प्यारे साथियों, मैं सुशील जादौन आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि स्वास्थ्य सभी का बहुत अच्छा होगा और तैयारी भी आप सभी की बहुत अच्छी चल रही होगी। साथियों जैसे कि आपको पता होगा कि उत्तर प्रदेश पुलिस पर ये वाला वीडियो मैं लगभग मैं बात करूं साथियों चार से पाँच महीने के बाद या तीन महीने से ज़्यादा हो चुके हैं, उसके बाद ही लेकर आ रहा हूं। क्योंकि साथियों मैं जानता था इस बात को कि उत्तर प्रदेश पुलिस की जो यूट्यूब पर चहलकदमी आपको टीचरों के द्वारा दिखाई दे रही है वो दूर दूर तक कहीं भी नजर नहीं आ रही थी। सिर्फ साथियों अंदेशा अंदाजे के माध्यम से आप सभी के सामने वीडियो लेकर उपस्थित होना वाजिब मुझे नहीं लगता, इसलिए मैं कोई वीडियो भी लेकर नहीं आया था। पता होगा कि साथियों बार बार यहां पर उत्तर प्रदेश के अंदर आपने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश के लिए जो कंपनी टेंडर लेने वाली थी उसके लिए बार बार यहां पर विज्ञप्ति निकाली जाती रही और दोस्तों एक बहुत लंबे टाइम तक उसका कोई टेंडर ही नहीं ले पाया। तब लोगों को लग रहा था कि शायद अब वैकेंसी आ जाए, चाहे अब वैकेंसी आ जाए, ऐसा लोगों को लगता रहा। लेकिन दोस्तों आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूं सबसे अहम मुद्दा यह है कि आज की वीडियो में मैं पिछले साल की कट ऑफ पर बात करने वाला हूं। इससे पहले साथियों दो वैकेंसी आ चुकी है, एक इकतालीस हजार, एक उनचास हजार। दोनों वैकेंसियों के कट ऑफ पर बात करूंगा कि अगर आज के समय में आप तैयारी में जुटने वाले हैं तो पिछले साल का कट ऑफ कितना रहा था दोनों वैकेंसी में, इस बात से आपको अवगत रहना चाहिए। दूसरा साथियों मुख्य बिंदु क्या है कि अब जैसा कि सुनने में आ रहा है कि जो आपकी वैकेंसियां बहुत जल्द आने वाली हैं, क्योंकि आपने देखा होगा अभी कुछ समय पहले इनके अंदर पदों की संख्या को भी बढ़ाया गया है, तो ऐसा लग रहा है कि शायद ये वैकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है। आज थोड़ी सी वार्ता हम आपसे करेंगे कि इन वैकेंसियों के आने की संभावना क्या है, और दोस्तों अगर आपकी इन वैकेंसियों की बहुत जल्द आने की संभावना है तो क्या हमें अपनी तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। इन बिंदुओं पर बात करूंगा। मुख्य बिंदु क्या होंगे, क्या रही साथियों पिछले साल की कट ऑफ, इस पर वार्ता करेंगे। भर्ती जून या जुलाई में आ रही है, इस पर वार्ता करेंगे। पद बढ़कर साथियों पैंतीस हजार प्लस हो गए, इस पर वार्ता करेंगे। और क्या उम्र में छूट मिलेगी, इस पर वार्ता करेंगे। लेकिन जो भी वार्ता होगी स्पष्टता के साथ होगी, सारी बातों में सच्चाई रहेगी। कोई भी बात ऐसी नहीं होगी साथियों जो आपको सिर्फ बहकाने की आवश्यकता जिस बात की वजह से कहनी पड़े। यानी कि आप ये समझ लीजिएगा दोस्तों कि जो भी मैं आपको बताऊंगा ना बिल्कुल सही बात बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि आप जानते हैं कि आपको अगर सही बात नहीं बताई जाएगी तो तब तक आप विश्वास कैसे करेंगे, क्योंकि आजकल कोई भी कुछ भी बोलता है तो उससे कोई फायदा नहीं होता। बच्चे को सही दिशा दे देनी चाहिए, बच्चे को सही दिशा बता देनी चाहिए कि भाई सच्चाई ये है। अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप अपनी तैयारी को कैसे लेकर चलते हो। चलिए बात करते हैं पॉइंट वाइज चीजों पर। देखो सबसे मुख्य बात है, सबसे पहले ही बात करूंगा साथियों 2018 के संदर्भ में बात करें तो उत्तर प्रदेश के अंदर जैसा कि आपको पता होगा जब उत्तर प्रदेश सरकार बनी तो उत्तर प्रदेश सरकार ने यहां पर वादा किया कि हम लगभग डेढ़ लाख पद जो खाली पड़े हैं उत्तर प्रदेश के अंदर पुलिस के, उनको भरने का काम करेंगे। तब पहली बार ऐसा देखा जा रहा था कि उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत बड़ी बड़ी जल्दी जल्दी वैकेंसी निकाली गई, जिनमें से साथियों 2018 में एक वैकेंसी इकतालीस की निकाली गई और एक वैकेंसी उनचास हजार पाँच सौ अड़सठ की निकाली गई। ये दो वैकेंसी आपने देखा होगा दोस्तों, जिनके अंदर बहुत बड़ी संख्या में लगभग एक लाख के आसपास हम कह सकते हैं अनुमान लगाकर लगभग में, तो ये एक लाख वैकेंसी लगभग UP POLICE CONSTABLE के अंदर भरी जा चुकी है। लेकिन अहम मुद्दा यह है कि दोनों वैकेंसियों की सर कट ऑफ कितनी रही है। अगर मैं इस वैकेंसी की बात करूं तो आपको पता होगा जून के अंदर इसका एग्जाम हुआ था। एग्जाम चार शिफ्टों में हुआ, दो शिफ्टों के अंदर एग्जाम कैंसिल हुआ, उसको फिर से कराएगा। और साथियों फिर क्या हुआ कि आपको पता होगा ये पहली वैकेंसी उत्तर प्रदेश के अंदर ऐसी देखने को मिल रही थी जिसमें नॉर्मलाइजेशन का खेल बहुत बड़ा खेला गया था। मैं कहूं तो साठ साठ पैंसठ पैंसठ अंकों का भी खेल खेला गया था, यानी साठ साठ तीस तीस चालीस चालीस नंबर इस वैकेंसी के अंदर बढ़ते हुए नजर आए थे। एक अजब ही तरह की ये वैकेंसी हुई थी। तब उस आधार पर साथियों जो जनरल की कट ऑफ रही थी इसके अंदर दो सौ पच्चीस रही थी, ये पॉइंटों में भी थी साथियों, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के आधार पर अंक थे। मैंने एक फिक्स डिजिट रखने की यहां पर कोशिश करी है। ओबीसी की अगर हम इकतालीस हजार की बात करें तो ओबीसी की दो सौ सोलह पर मेरिट थी, एससी की एक सौ सतासी पर और एसटी की एक सौ तिरपन पर यहां पर साथियों कट ऑफ थी। जब उनचास हजार वाली वैकेंसी आई तो इसकी जो वैकेंसी जो कट ऑफ थी वो साथियों एक सौ पिचासी थी। लेकिन यहां पर भी ऐसा देखा गया था कि एक सौ नवासी और नब्बे वाले का सिलेक्शन जनरल में नहीं हो रहा था, क्योंकि यहां भी किसी किसी के नंबर में बात करूं थर्ड शिफ्ट की लगभग, तो थर्ड शिफ्ट का शिफ्ट का यहां पर क्या हुआ था साथियों, नंबर कम या हुए थे, घटने का काम किया था। तो इसके अंदर भी नॉर्मलाइजेशन का खेल उत्तर प्रदेश के अंदर होता ही है, उसका क्या किस तरह से बचाव किया जा सकता है, जैसे ही फॉर्म आएंगे मैं उस नॉर्मलाइजेशन के फंडे पर जरूर एक बार आपसे बात करूंगा। साथियों ओबीसी की बात करें एक सौ बहत्तर, एससी की बात करें एक सौ पैंतालीस और एसटी की बात करें तो एक सौ चौदह। सर आप कट ऑफ की बात क्यों कर रहे हो, अभी तो फॉर्म भी नहीं आए हैं। दोस्तों मैं कट ऑफ की बात इसलिए कर रहा हूं कि अगर जनरल की आप कट ऑफ देखो तीन सौ नंबर में से, तो एक बहुत बेहतरीन कट ऑफ हमें यहां पर नजर आ रही है। और उत्तर प्रदेश के अंदर मैं बात करूं दोस्तों तो पेपर भी इतना आसान नहीं आता, मुख्यतः पिछली परीक्षाओं को देखते हुए। तो यहां से मैं ये बात कहने की आपसे कोशिश कर रहा हूं कि दोस्तों वैकेंसी तो आना तय है, लेकिन वैकेंसी के लिए आप कितना तैयार हैं उसके लिए आपको एक बात अपने दिमाग के अंदर रखनी चाहिए कि तीन चार या दो महीने से पढ़ने से अब सिलेक्शन किसी बच्चे का नहीं होता है। और खासकर बच्चे को यह लगता है कि जब फार्म आ जाएंगे, जब फार्म आ जाएंगे, जब वैकेंसी आ जाएगी, उस टाइम मैं किताब लेकर बैठकर इस वैकेंसी की तैयारी करना शुरू करूंगा। तो साथियों मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं जो शायद ही कोई बोल पाए। देखिए वैकेंसी कब आएंगी ये तो ना मैं जानता हूं, ना आप जानते हैं और ना ही साथियों भर्ती बोर्ड भी जानता होगा, क्योंकि जैसे उसका प्रोसीजर कंप्लीट होगा वो फार्म निकालेगा। लेकिन ये बात मैं अपनी सुनिश्चित करके इस बात को बोल सकता हूं कि वैकेंसी तो हंड्रेड परसेंट आकर रहेंगी।
अनुमान के आधार पर बताऊंगा कि आखिरकार वैकेंसी कब आने की संभावना है। और अगर मैं आपको विश्वास दिला रहा हूं कि वैकेंसी 100% आएंगी, तो मैं आपसे एक बात कहने की कोशिश कर रहा हूं कि आप अपनी तैयारी को धार लगाकर बेहतरीन तरीके से ऐसे बैठ जाएगा कि चाहे सर कल ही पेपर देने को मिल जाए, मैं कल ही पेपर निकाल दूंगा। वैकेंसी आने के बाद तैयारी करने वाले बच्चे कभी सिलेक्शन नहीं ले पाते। वह वह बच्चे होते हैं जो एक सौ पचासी की कट ऑफ होने पर या तो एक सौ सतासी छियासी पर अटक रहे होते हैं, एक सौ चौरासी तिरासी पर घूम रहे होते हैं। जो बच्चा एक अच्छी तैयारी में होता है वो बच्चा कट ऑफ से इतने ज्यादा नंबर लेकर बैठा होता है कि उससे आवश्यकता ही नहीं अगली वैकेंसी की इंतजार करने की। तो आप इतना समझिएगा कि जो आज से तैयारी कर रहा है वह बच्चा एक हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन वाली कैटेगरी में जाएगा, और जो बच्चा पेपर फार्म आने के टाइम पेपर की तैयारी करता है वो साथियों कट ऑफ के आसपास भटक रहा होता है, कहीं मेंस मेन कट ऑफ में जाकर मैं निकल तो नहीं जाऊंगा, ऐसा सोच रहा होता है। तो आज ही आप अपने आप से पूछ लीजिएगा कि मैं कट ऑफ के आसपास भटकना चाहता हूं या मैं अपने कट ऑफ से दस बीस नंबर ज्यादा ऊपर रहना चाहता हूं। तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि अगर आप दस बीस नंबर ऊपर रहना चाहते हैं कट ऑफ से, तो आज से ही किताब उठाकर पढ़ना शुरू कर दीजिएगा, टारगेट UP POLICE को मानकर, क्योंकि मैं आज इसमें बात करूंगा क्या UP POLICE को टारगेट मानकर मैं कुछ और एग्जाम भी दे सकता हूं, आज मैं बात करूंगा, ठीक है। तो दोस्तों मुख्य रूप से कट ऑफ बताने का उद्देश्य यही था कि आप अपनी तैयारी को इस कट ऑफ के आधार पर क्या सेट कर पाए हैं, क्या आप इससे लायक हैं, आप एक बार सोच लीजिएगा। अब मैं मुख्य बिंदुओं पर दोस्तों बात करता हूं, आइएगा आगे चलते हैं। देखो सत्य में बात करूं, छब्बीस हजार तीन सौ कुछ वैकेंसी के लिए टेंडर आया था, उसके बाद इसके अंदर कुछ वैकेंसियां बढ़ाकर यहां पर छब्बीस हजार सात सौ चौवालीस कर दी गई। अभी क्या हुआ है साथियों, आठ हजार सात सौ चौदह पद इसके अंदर और ऐड कर दिए गए, जो आपके हम कह सकते हैं पीएससी जो होती है आपकी, जिसे हम पीएससी कहते हैं, तो यहां पर पीएससी के लिए यहां पर साथियों क्या हुआ है कि जिसके लिए आठ सौ चौदह, आठ हजार सात सौ चौदह पद कुल इसके अंदर ऐड कर दिए गए। पहली बात तो ये। दूसरी बात साथियों, जो सबसे बड़ा अहम मुद्दा है, आपसे पूछना चाहता हूं कि आपको लगता है कि सर फार्म कब तक आएंगे, तो हर किसी बच्चे के अपने अपने अनुमान हो सकते हैं, और आज के समय में हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं, हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं कि हर बच्चे के जबान पर एक बात होगी कि जून और जुलाई के अंदर, कब? जून और जुलाई के अंदर फार्म आ रहे हैं। जून यानी कि अब चल रहा है अगले महीने, क्योंकि साथियों आप जानते हैं कि हर बच्चा जब किसी की कोई वीडियो देख लेता है तो उस वह इतने विश्वास के साथ कहता है जैसे वही भर्ती बोर्ड के अंदर से आया, बोले जून में UP POLICE के फार्म आ रहे हैं, जल्दी से तैयारी कर ले, इस बात को अपने दोस्त से कह रहा होगा। मुख्य बात क्या है साथियों कि फार्म आने की जो संभावित समय है वो जून ना होकर, ऐसा लगता है साथियों कि जून अगर अभी चल रहा है तो फार्म आने की अगर संभावना होती तो इस टाइम साथियों इन पदों को ऐड करना मुझे नहीं लगता कि यहां पर अभी किया गया होता। यानी वैकेंसी लगभग साथियों ये आपकी जुलाई या अगस्त में आने का काम करेगी। मैं इसको अगस्त कहूं तो गलत नहीं होगा, मैं इसको अगस्त कहूं तो गलत नहीं होगा, ये अपने दिमाग के अंदर सेट कर लेना। हो सकता है कि जुलाई के लास्ट में वैकेंसी आ जाए, लेकिन अगस्त में मुझे संभावित लगती है। अभी हाल फिलहाल में इसके अंदर पद ऐड हुए हैं और साथियों आप जानते होंगे कि इलेक्शन का जो है ना माहौल बनाना है वो इस वैकेंसी को थोड़ा एग्जाम जो कराएंगे लास्ट तक कराने की कोशिश कर रहे होंगे। अगस्त से हो सकता है ये साथियों आपका एग्जाम दिसंबर के आसपास तक करा रहे हो, ये बिल्कुल सच्ची बात है। कुछ बच्चे कह रहे होंगे सर आप तो बच्चों को ऐसा बताने की कोशिश कर रहे हो कि भाई वैकेंसी लेट हो रही है। बेटा सच्चाई तो यही है कि ये हो सकता है नवंबर में यहां पर एग्जाम करा लें, लेकिन अगर अगस्त में फार्म आ गई तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी तीन से चार महीने, तीन महीने तो देते ही देते हैं, तीन से चार महीने आपको अगर तैयारी के लिए मिल जाते हैं तो ये अगस्त में फार्म देकर दिसंबर में एग्जाम कराना इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। नवंबर में करा सकते हैं, दिसंबर के शुरू में करा सकते हैं। ये इतना साथियों क्राइटेरिया लगभग मेरे अनुसार रहने वाला है। सर कैसे कह रहे हो आप कि अगस्त में यहाँ पर फार्म आ जाएंगे? तो साथियों देखिए हर चीज का यहाँ पर एक अनुमान होता है, एक आकलन होता है। मैंने आपसे कुछ दिन पहले लेखपाल की वीडियो में कहा था कि भाई उन्नीस जून को पेपर हो जाए ऐसा मुझे नहीं लगता। अब क्यों नहीं लगता वो मैं जानता हूं, क्योंकि कुछ चीजें अपने पास भी होती हैं। और आपने देखा कि 19 जून को पेपर नहीं हुआ, आप वो वीडियो आज भी जाकर देख सकते हैं। मैं खुद कह रहा था, अकेला ऐसा व्यक्ति था जो बार बार इस चीज को कह रहा था कि 19 जून को पेपर होना मुझे नहीं लगता कि संभव हो पाएगा। और अभी देखा आपने कि 19 जून से फिर से लेखपाल का पेपर बढ़ा दिया गया। तो इस डेट को थोड़ा सा अगर आप तैयारी करें तो थोड़ा सा विश्वास कर सकते हैं और ये आपके लिए एक सटीक जानकारी रहेगी। एग्जाम कब होगा मैंने आपको बता दिया साथियों, एग्जाम के लिए संभावित समय ये हो सकता है। तैयारी कैसे करें दोस्तों, देखो सबसे मुख्य बात है तैयारी। देखो अगर कोई बच्चा आज के समय में लेखपाल की तैयारी कर रहा है, कोई बच्चा लेखपाल की तैयारी कर रहा है, ये बच्चा इस समय तैयारी में होगा। कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश के अंदर एक वैकेंसी आई थी यूपीएसआई वाली। यूपीएसआई की तैयारी किया हुआ बच्चा जो इससे निकल गया होगा यूपीएसआई से, वो अगर थोड़ी सी मेहनत कर ले वो भी इसके अंदर फाइट कर सकता है। लेखपाल वाला बच्चा तो सेम ही सब चीज रहने वाली है, चाहे हम हिंदी की बात करें चाहे हम जीके की बात करें। माने तो साथियों रीजनिंग इसके अंदर नहीं आती, लेकिन आप लेखपाल वाला बच्चा रीजनिंग पढ़ के, रीजनिंग जो है साथियों देखो अकेली अगर हम बात करें UP POLICE के अंदर, UP POLICE के अंदर 55 प्लस नंबर की रीजनिंग आती है, ध्यान रखिएगा रीजनिंग अकेला ही UP POLICE के अंदर सिलेक्शन दिला के जाती है। लेकिन लेखपाल वाला बच्चा तैयारी में है और अभी तैयारी कर रहा होगा, ये भी UP POLICE देता नजर आएगा। एसआई वाला जो बच्चा होगा वो तैयारी करके भले ही बैठ गया होगा, लेकिन वह भी तैयारी में आगे फिर से उतरेगा। अभी साथियों हम बात करें तो आपको पता होगा रेलवे ग्रुप डी की एक वैकेंसी है जिसकी बच्चा तैयारी कर रहा है, यूपी के अंदर ये वैकेंसी है, तो ऑल इंडिया होती है। और UP POLICE वाली जो वैकेंसी है बहुत सारा बच्चा ग्रुप डी के अंदर ही बैठता है। और वो अगर हम बात करें तो आपके यहां पर ग्रुप डी और UP POLICE दोनों के अंदर बैठता हुआ नजर आएगा। तो ये एक ऐसा यहां पर बच्चा हो सकता है साथियों जो तैयारी में है। तो जो तैयारी में है या तैयारी कुछ दिन पहले करी थी, इस बच्चे को टक्कर उस बच्चे को देनी है जो अब तैयारी कर रहा है। यानी कि साथियों आपको पता होगा कुछ टाइम के बाद <clears throat> कुछ टाइम के बाद ट्वेल्थ का रिजल्ट आ जाएगा, और जब ट्वेल्थ का रिजल्ट आएगा तो ये ट्वेल्थ पास करे हुए जो बच्चे होंगे ये भी इस कंपटीशन में बैठ रहे होंगे, क्योंकि इसके फार्म अगर इस टाइम तक आए।
और अगर ये बच्चे भी इसमें बैठे होंगे तो नए बच्चे होंगे साथियों, इन नए बच्चों को यहाँ पर इन बच्चों को टक्कर देनी होगी जो पहले से खलीफा बन के बैठे। या कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं अब जिनमें से कोई एग्जाम आपने नहीं दिया, अब ऐसे बच्चों कि सर बहुत पहले तैयारी तो करी थी लेकिन अब तैयारी से दूर हूं, तो साथियों तभी तो मैंने वह पहले कट ऑफ बताई है कि अगर आप आज से तैयारी करोगे तो आप इन हर बच्चे को टक्कर दे सकते हो। लेकिन आप ये सोचकर बैठना कि आप कौन से बच्चे हो, अगर इनमें से हो तो ध्यान रखिएगा कि लेखपाल बच-, वाला बच्चा तो हो सकता है तैयारी में हो, बाकी सभी को अभी तैयारी करने की आवश्यकता होगी। और आपको लगता है सर मैं तैयारी छोड़कर बैठा हूं, तो इसीलिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं कि अपनी तैयारी पर ध्यान दे लो। ये वैकेंसी आप बहुत आसानी से लिख सकते हैं, लेकिन तैयारी आपको कल से नहीं आज से ही करनी पड़ेगी। तो मुख्य बात क्या है साथियों, तैयारी कैसे करें मैं, आप अपने आप को पहचानिएगा कि आपकी तैयारी है कहां पर, कितना आप तैयार हो UP POLICE के लिए। मॉक टेस्ट देकर देख लीजिएगा, और सच में मॉक टेस्ट की आवश्यकता भी नहीं पड़ती। जब आप कोई किताब पढ़ना शुरू करते हो ना तो उसमें पढ़ते टाइम ही पता चल जाता है कि ये बात तो पहले मुझे याद थी, अब याद नहीं आ रही है। इसका मतलब खुद कह देता है मन कि अब तेरी तैयारी बिगड़ चुकी है। तो आकलन कर लीजिएगा साथियों, अगर तैयारी बिगड़ चुकी है तो तैयारी करने की आवश्यकता होगी। सबसे मुख्य बात क्या है साथियों, उम्र में छूट। देखिए जो उम्र में छूट का मैटर है साथियों, मैं आपको दो बात बता देना चाहता हूं कि यूपीएसआई वाला जो मामला था, यूपीएसआई में जब वैकेंसी निकाली गई थी तो उसमें साथियों उम्र की छूट को लेकर बच्चे कहां गए थे, उम्र की छूट को लेकर आ, बात करें तो उन्होंने कोर्ट जाने का फैसला किया था और कोर्ट ने उनकी अर्जी को खारिज कर दिया था और मना कर दिया था उम्र में हम आपको कोई छूट नहीं देंगे। ओके साथियों, जब इकतालीस हजार वाली वैकेंसी आई तो इकतालीस हजार वाली वैकेंसी में कुछ बच्चों ने हाई कोर्ट जाना वाजिब समझा। हाई कोर्ट के बाद फिर वो बच्चे सुप्रीम कोर्ट गए, तो सुप्रीम कोर्ट ने जब भर्ती बोर्ड से जवाब तलब किए तो भर्ती बोर्ड ने कहा कि भाई इकतालीस हजार वाली वैकेंसी है ये तो अब प्रक्रिया चल चुकी है, हम इसमें आपको छूट नहीं देंगे, लेकिन हम कुछ समय बाद एक और वैकेंसी लाने वाले हैं तब हम उसमें आपको छूट दे देंगे। तो जो उनचास हजार वाली वैकेंसी थी उसमें एक साल की छूट उन बच्चों को मिली थी, उन बच्चों के आधार पर मिली थी कि भाई इकतालीस हजार वाली वैकेंसी में ये बच्चे फॉर्म नहीं भर पाए थे, जबकि सरकार ने कहा था हम हर साल भर्ती लाएंगे और वो हर साल ना लेकर आई थी, इसलिए सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आधार पर बाईस से तेईस साल एक उम्र, एक साल उम्र यहां पर बढ़ने का काम किया था। उनचास वाली हजार वाली वैकेंसी में एक साल बच्चों को छूट मिली थी। अब मुद्दा यूपीएसआई का क्यों उठाया? यूपीएसआई का मुद्दा भी सेम था, जो मांग आप यहां पर कर रहे हो वही मांग यूपीएसआई के अंदर थी और कोर्ट ने आपकी बात को नहीं सुना। आप Delhi police head constable ministerial की बात कर लो, दो हज़ार उन्नीस में उसने फार्म भरवा लिए और जब दो हज़ार बाईस में फार्म लेकर आई तो उसने मना कर दिया, उन बच्चों को छूट उम्र में दे ही नहीं रही है, जबकि भर्ती बोर्ड ने खुद अपने आधार पर यहां पर क्या की, भर्ती कैंसिल करी थी दो हज़ार उन्नीस वाली। फार्म भर चुके थे, ना फीस वापस करी ना उम्र में छूट दी। तो मुद्दा क्या है साथियों कि यहां पर ऐसा भी होता है कि फार्म भरवाने के बाद दिल्ली पुलिस वाला मैटर कि वो आपको उम्र में छूट ना दे।
जब आपके केस में तो उतना दम भी नहीं है। लेकिन सच्ची बात क्या है कि साथियों यहाँ पर अगर हम देखें तो एक बात तो ये वाली उठ सकती है कि सर उम्र में छूट नहीं मिल रही है, तो ज्यादातर बच्चे जो है, जैसे हम जानते हैं कि जनरल और ओबीसी वाले जैसे होते हैं, जो जनरल वाले ओवर एज होते हैं पांच साल का, तो इसमें तीन साल पांच साल का ओबीसी एसटी को कोटा मिल ही जाता है। तो एक मांग तो ये उठ सकती है कि जो ईडब्ल्यूएस जो दस परसेंट हमें आरक्षण देता है, एक आवाज तो ये उठ सकती है कि ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों को साथियों क्या कर दें, यहां पर उम्र की छूट दे दे। क्या सर उम्र की छूट ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों को मिलती है? हाँ मिलती है। कुछ राज्यों के अंदर साथियों ईडब्ल्यूएस वालों को भी उम्र के अंदर छूट मिलती है। लेकिन दोस्तों अगर आप कोर्ट जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार और दिल्ली के अंदर अगर हम बात करें दोनों चीजों में अंतर रह सकता है। फिर भी साथियों ये बच्चे जो हैं इतने मन से लगे हुए, इतने दिल से लगे हुए हैं कि इनको लगता है कि भाई हमारे पास तो कोई चारा ही नहीं है। तो अगर ऐसे कोई बच्चे हैं तो वो सब बच्चे एक जगह एक मंच पर आकर अपनी आवाज को बुलंद करने की कोशिश करें, जिससे कि प्यारे साथियों हर टीचर आपके साथ आ पाए। कोर्ट जाने की आवश्यकता पड़े तो आप सभी एक ग्रुप में एक साथ होने चाहिए, ये मैं आपसे आग्रह करता हूं। और करने के लिए कुछ भी बड़ी बात नहीं, अगर आपने ठान लिया है तो कर भी जाओगे। उम्र की छूट में वैसे मुझे लगता है साथियों अभी सकारात्मक हमारे लिए कोई भी नहीं है कि उम्र में छूट यहां पर हमें कोई दे पाए। बाकी देखते हैं जैसा भी होगा साथियों मैं आपसे बात करता रहूंगा। बहरहाल प्यारे साथियों मैंने आपको सारी बातों पर बात कर ली है। पिछले साल की कट ऑफ बता दिया, जून जुलाई में भर्ती आएगी, मुझे लगता है कि इससे भी थोड़ी लेट होने की संभावना है। पद बढ़कर यहां पर पैंतीस हजार प्लस हो गए हैं, आपको पता है पीएससी के पद ऐड कर दिए गए। क्या उम्र में छूट मिलेगी तो सकारात्मकता तो नहीं है, लेकिन फिर भी जो भी होगा देखा जाएगा, जो भी होगा देखा जाएगा। तो साथियों सामान्य सी बात सी आपके लिए बताने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। ओके दोस्तों आप मुझे बस इतना बताइएगा कि आप कितनी तैयारी में हो UP POLICE को लेकर। आप ग्रुप डी वाले बच्चे हो जो UP POLICE का दोगे, लेखपाल वाले बच्चे हो UP POLICE का दोगे, या UP SI वाले बच्चे हो जो UP POLICE का देने वाले हो, यानी आप लास्ट टाइम किस एग्जाम की तैयारी करी थी जो आप UP POLICE के लिए तैयारी कर रहे हो, तो मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई वहां देने की कोशिश करूंगा। ओके साथियों, बेस्ट ऑफ लक, नमस्कार, जय हिंद मेरे दोस्तों।